हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Krishi Tutorials में। तो स्टूडेंट्स, आज हम लोग स्टडी करने जा रहे हैं BSc Ag 5th semester का rainfed and dryland agriculture के अंतर्गत topic characteristics of dryland agriculture और rainfed एरिया। मतलब कि जो भी dryland agriculture या फिर rainfed एरिया उनके क्या-क्या चरित्र हैं, उसमें क्या-क्या characteristics होते हैं, उसके बारे में हम लोग स्टडी करेंगे। तो स्टूडेंट्स, आइए हम लोग अपने टॉपिक पर चलते हैं कि characteristics of dry land agriculture and rainfed area. तो स्टूडेंट्स, इसमें जैसा कि है कि सबसे पहले आपको अनसर्ट फर्स्ट जो है uncertain and limited amount of rainfall. क्या ड्राईलैंड एरिया में बहुत ही कम और बिना निश्चितता का बारिश बरसता है। क्या बहुत ज्यादा कम बारिश होता है सालाना। जब बारिश, बारिश ही कम होगा तो वहां पर क्रॉप का दिक्कत ही होगा कि क्रॉप होगा ही नहीं, या फिर मानसून आने में लेट हो गया, या फिर बारिश में बहुत ज्यादा लेट हो गया बा-, दूसरी बारिश होने में, तो इससे क्या होगा कि स्टूडेंट्स यहाँ पर क्रॉप प्रोडक्शन आसानी से नहीं हो सकता, इसलिए ये इसके मुख्य प्रॉब्लम में है। दूसरा है एक्सटेंसिव क्लाइमेटिक हैजार्ड। ऐसी जगह पर क्लाइमेटिक हैजार्ड बहुत ज्यादा आते रहते हैं, जैसे कि क्या-क्या फ्लड भी आ सकता है, वाटर लॉगिंग कंडीशन होती है, या सूखा पड़ जाता है। तो इन सभी कंडीशन से कभी-कभी यहाँ पर फ्रॉस्ट का भी दिक्कत होती है, मतलब पाला मारना, तो इस वजह से फसलें बहुत ज्यादा खराब हो जाती हैं। नेक्स्ट है undulation of soil surface. Undulation of soil surface क्या होता है कि इस समय, इस जगह पर सॉइल बहुत ज्यादा इरोड होती है। किसकी वजह से? मतलब मृदा का कटाव बहुत ज्यादा होता है जल और वायु के द्वारा। तो जल और वायु के द्वारा मृदा का कटाव होना। नेक्स्ट है एक्सटेंसिव agriculture. क्या एक्सटेंसिव agriculture? यहाँ पर जो this type of agriculture adopted in dry area always remain extensive due to lack of irrigation. Extensive irrigation इसलिए किया जाता है क्योंकि स्टूडेंट्स की कोई चांस नहीं होता यहाँ पर, क्योंकि पानी की बहुत कमी होती है, इसलिए एक्सटेंसिव इरिगेशन को अडॉप्ट किया जाता है। नेक्स्ट है रिलेटिवली लार्जर प्लॉट साइज। क्या जब यहाँ पे कोई फैसिलिटी नहीं होती इरिगेशन फैसिलिटी, तो यहाँ पर स्मॉलर प्लॉट्स की कोई जरूरत नहीं होती। फार्मर जो होते हैं बड़े-बड़े प्लॉट्स रखते हैं rainfed एरिया में। क्या जहां पर सिंचाई की सुविधा नहीं होती वहां पर फार्मर्स बड़े-बड़े प्लॉट रखते हैं। नेक्स्ट है सिमिलर टाइप ऑफ क्रॉप्स। बात यह है कि पानी की कमी होने की वजह से उन्हें हर समय एक जैसा ही क्रॉप बोना पड़ता है, उन्हें अलग-अलग क्रॉप्स नहीं मिल पाते या फिर उन्हें मौका नहीं मिल पाता अलग-अलग क्रॉप्स बोने का। नेक्स्ट है लोअर क्रॉप यील्ड। उनका जो यील्ड है क्रॉप्स का, उसकी यील्ड बहुत कम होना, बहुत ही कम होती है। पानी नहीं बरसता जिसकी वजह से अच्छे से सीड्स नहीं ले पाते, वेराइटीज अच्छी अच्छी वेराइटीज नहीं ग्रो कर पाते, जिससे क्या होता है जो हम लोग की पुरानी वेराइटी है उनको ही ग्रो किया जाता है, जिससे क्या होता है यील्ड में बहुत कमी आती है। नेक्स्ट है poor market for the produce. उनका जो प्रोड्यूस हो रहा है उसके लिए पुअर मार्केटिंग।
Rainfed कंडीशन में मार्केटिंग भी अच्छी नहीं मिल पाती, जिसकी वजह से पुअर मार्केटिंग सिस्टम होता है। और उसके बाद वो लोग जैसे कि अब अनाज उगाए लेकिन पानी की कमी की वजह से अनाज में जैसे मान लीजिए गेहूं उगाए तो गेहूं पतला हो गया, तो इस तरीके से दिक्कतें होती हैं। क्या अनाज बिल्कुल अच्छा नहीं हो पाता, इसलिए मार्केटिंग कंडीशन अच्छा मार्केट उन लोग को नहीं मिल पाता है, तो इनकम उन लोग का खराब हो जाता है। नेक्स्ट है poor farmers economy and cattle health. वो जो Rainfed एरिया में फार्मर है उनकी इकोनॉमी, यदि बात करें उनकी आर्थिक स्थिति तो बहुत ज्यादा खराब होती है। वो लोग हमें इसलिए वहां रुके हैं क्योंकि उनकी आर्थिक स्थिति ठीक नहीं है, इसलिए मजबूरी में उन्हें रुकना पड़ रहा है। और उनके साथ साथ उनके जो कैटल हैं वहां पर बारिश की वजह से, सूखा मौसम होने की वजह से उनका हेल्थ भी बहुत अच्छा नहीं होता। तो गरीबी की वजह से, फॉडर फूड की वजह से हेल्दी नहीं होते और उसके बाद इनका इकोनॉमी भी बिल्कुल अच्छा नहीं होता। नेक्स्ट है wide spread deficiency disease in human being. क्या कि कुछ चीजों की डिफिशियंसी हो जाती है ह्यूमन बींग्स में। जैसे कुछ ह्यूमन बींग्स हैं कि उसमें डिफिशियंसी हो गई किसी मिनरल्स की, जब पानी कम मिलेगा क्रॉप में तो क्रॉप में विटामिन, फ्रूट्स, मिल्क ये सब वहां नहीं मिल पाता, तो उनमें कई प्रकार की कमियां आ जाती हैं उनके न्यूट्रिएंट्स में, तो ये भी दिक्कतें आ रही हैं Rainfed कंडीशन में। Why crop failure is are common, yield are not static and rainfed farming. इसमें क्वेश्चन बताया है कि क्रॉप फेल्योर क्यों हो जाता है, यील्ड हमेशा एक जैसा क्यों नहीं होता है Rainfed farming में। तो क्योंकि पहला inadequate and uneven distribution of rainfall, वहां पर बिल्कुल बारिश की कमी होती है या फिर तो बारिश होता है तो कोई कंफर्म नहीं होता कब होगा। लेट ऑन सेट और अर्ली एसेंशियल ऑन रेनफॉल, मतलब बारिश लेट होना या पहले हो जाना, ये दिक्कतें आती हैं। Prolong dry spells during the crop growth period, पूरे क्रॉप ग्रोथ पीरियड के समय ड्राई स्पेल, सूखा रह जाना भी दिक्कत करती है। Low moisture retention capacity of soil, जो सॉइल की मॉइस्चर कैपेसिटी है, मॉइस्चर रिटेंशन कैपेसिटी है, वो भी बहुत कम होना। नेक्स्ट है low fertility of soil, low humidity, high temperature, high yield velocity, वहां पर सॉइल की फर्टिलिटी कम होना, ह्यूमिडिटी नम्रता कम होना, उसके बाद क्या कहते हैं हायर टेम्परेचर, टेम्परेचर बहुत ज्यादा होना, उसके बाद हायर विंड वेलोसिटी, हवा का वायु का वेग बहुत तेज होना। तो ये सभी बहुत ज्यादा दिक्कतें करती हैं जिसके कारण से क्रॉप फेल्योर हो जाता है और वहां का क्रॉप में जो यील्ड हो रही है वो भी बिल्कुल एक समान नहीं होता, स्टैटिक्स होता है, बदलता हुआ रहता है। तो स्टूडेंट्स, इस टॉपिक में हमने इसके चरित्र के बारे में पढ़ा कि ऐसा क्यों होता है, क्या क्या दिक्कतें होती हैं dryland agriculture या फिर Rainfed agriculture में। तो स्टूडेंट्स, आज के लिए इस टॉपिक में बस इतना ही। हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट टॉपिक में नेक्स्ट लेक्चर के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।